आज किस वीडियो में हम देखेंगे 10 ऐसे यूनीक वाचेज जो की आपका दिमाग घुमा देंगे वो सारे वाचेज आपको टाइम तो दिखाएंगे लेकिन कुछ एमेजॉन के सबसे सस्ते वाचेज हैं और कुछ सबसे यूनीक वाचेज लिया है उन सारे वाचेज को सर्फ सलेक्ट करने में वीडियो में बहुत मजा आने वाला है अब सब को बता है कि जी शॉक का क्रेज कितना ज्यादा बड़ा है वो रगड़ लुक के साथ आता है है डिजिटल वाचेज होते हैं और कमा लगते हैं हमने उसका चीपिस वर्जन निकाला ब्लाइंड का लाम है स्वर्जी स्टफ और आपको सिंपल सी काटबूर्ड की पागजिंग मिलती है हो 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 जिस्ट लुक अट डिस बाइलिट रिलीज में एक यूजर मैनुवल भी है प्राइस सुनो के ना इम्मा खराब हो जाएगा आपका पहुत जाब अच्छी है एक्शुली वच की बिल्ड पॉल्टियए ना बहुत जादा अच्छी है सलिकवान स्टेर आप आपको देखने को मिल जाएगा पूरा हड प्लास्टिक बिल्ड इसका केस है भाई क्या खतरनाक जो अरदस लग रहा है, समझ लो ना की 500 रुपे में KGF का सोना मिल गया है, चीपेस G-Sock देखने के बात बार ही आती है, चीपेस स्मार्ट वाच की इसमें आपको कोई भी ब्रैंडिंग नहीं मिलती है, बस यहां पर लिखा हुआ है, स्मार्ट ब्रेसलेट नीचे आपको बहुत सारी फीचर्स का आइकन देखने को मिल जाएंगे, वैसे मेरे थम्नेन वाला आग यहां पर क्या कर रहा भाई वाच की फीचर्स को जाने से पहले मैं आपके एक्साइटमेंट और बढ़ा देता हूँ भाई, यह स्मार्ट वाच मैंने पांच सो के अंदर खरता है, फर्स्ट और वाच की बिल्ड क्वालिटी ना सच में टॉप नौच अलग रही है, फ्रेंड में आपको अच्छा खास पर आप कर सकते हो, इवेन ना वाच फेसे भी चेंज कर सकते हो, यह स्बी कि थूरु यह चार्ज हो जाता है, फड़ा वर्ड लगाते हैं इसके स्ट्राप को, पुरा सिलिकन स्ट्राप आपको देखने को मिले का और उसके उपर भी आपको हलका हिलके टेक्शर्स देखने क मेरे को बोला, यू मेला, पागा, MRPS के 1299 इतना को पहने करना, don't worry, and कहा गया वाच है, कहीं है, कहीं है, कहीं है, वाच है नहीं है, अरत कहा आगया, ओ भाइसा, कि इतना छोटा वाच, देखा है कभी, ऐसा लगा रहा है कि वर्ल्ड का सबसे छोट्वेस्ट वाच है, दोस् स्ट्राप की तरह ही दिखते है, बड़ी क्यूट सा लगता है, और इसे एक लास्टिक मेकनिजम टाइप का बनाए गया, यानि ये पूरा एक्स्टेंड होता है, और पूरा चोटू भी हो जाता है, तो आपके उगली का साइज, जो भी है ना, ये अराम से फिट हो जाएग हैंड्स भीज में दिया गया है, एक क्राउन भी आपको दिया गया है, तो अगर जिदी में आप किसी को उंगली करना है, ना तो टाइम निकाल के उंगली करना, एक्चुल में, और नेक्स वोच आगी हमारे पास में, ये भी इस तरह की काड़़ टाकिज में आता है, कोई प्राइसिंग लिखी हुए है, या नी 12199 या या नी 1219 इसके MRP, आपको बहुत सस्ते मिल जाएगी, यू लेजर का आपको श्राप मिल जाएगी, श्राप की क्वालिटी डीसेंट में कहूंगा, बगल की क्वालिटी बहुत जादा अच्छी है, वाच का केस आपको पुरा वाइट कलर के हैं, इस वाच में यूनीक क्या है कि लोग ऐसे गोली चलाते हैं, यह वाच ऐसे गोली चला रही है, या नी जो आवर मारकर्स उपर उपर रहते थे वो बस सेंटर में है, आप अपने कांटे की हिसाप से अपने समय का अंदाजा लगा सकते हो, सिम्बल से इस भाइवा इंटरप्राइजेज, ओ, भावया है, स्वाड़े साले, भाइवा प्राइजिंगे अब लिगी गई है, 3499, एसके यह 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 पर लिखा हुआ है, ब्लू पादू, कहीं है थ्री जेट्स के चतुर राम लिंगन वाला पादू तो नहीं है ना, राजू, वाच फॉम, डबा खाली, एक चीज़ तो मैं इंसारे वाचिस में देख पा रहा हूँ ना, कि विल्ड कॉलिटी ना, बहुत ज्यादा अच्छी है वाच की, लुक एट दिस भाई, क्या खूबसूरत वाच है, पुरे स्टेनले स्टेल का आपको श्राप में जाएगा और ऐसे ट करके ऐसे लकीरे बना दिया ही है, और यहाँ पर अगर आप सामनी देखू के ना, तो यहाँ पर दो राउंड ऐसे करके ना, टर्न होते हैं, तो यह मोटा वाला जो ब्लू दिकरा है, जो इस तरफ घूमेगा, वो आपके आवर्स को इंडिकेट करता है, और यह पतला वाला आपको कौन सा वाच सबसे ज़्यादा यूनिक एंड इंटरस्टिंग लगा, नेक्स वाच आगे हमारे पास में क्या देख सकते हूं, इतिनी चोटू सी पिदी सी वाच है हमारे हातों बैडी, और इसके अंदर निकलता है वाच, इसे हम आपको हिटनोटाइस करेंगे, और आप हमें अपना वाक्त बताएंगे, ये वाच बहुत ही ज़्यादा यूनिक है, ये बिसिकली एक ना पूरा पेंडेंट और चेंड के साथ आता है, और जो इसका पेंडेंट है, वो इसका वाच है, सिंपल सा आपको इसमें सिक्कड जासा चेंड मिलता है, और नीचे उसके बाद आपको ये गोला-गोला समान जैसा मिलता है, जिसके उपर एकड़मन वाली नकासी की गई है, और उपर आपको एक मिलता है बटन, इस बटन को अगर आप प्रेस करोगे ना तो ये तूंग से खुलता है, और अंदर में भाई आपको मिलती है घड़ी, ये समय क इसके पकड़ा दिया जाता है, जो उसके पार्ट गाईशा के बात करें ना वहाँ जादा अच्छी क्योलिटी का वाच इसमें दिया गया है, ठीक इस वाच के ऊपर में ये जो बटन था ना उसके नीचे मैं आपको ये वाइन मिलता है, और एक्शली ये एक्जैक्ट कैसा दिखता है मैं बता दूं हैरी पॉर्टर को आपने देखा है ना जो जाडू वाला है लोंग रेस करते हैं है रिपोर्टर में उसमें एक ऐसा पंक वाला होता है मुझे इसका नाम नहीं याद है इक्जाक्ट वैसा ही वैसा दिखता है और नेक्स वाच आगे है हमारे पास पर फटावर्ट इसके डप यह नहीं उकालते हैं है यहापर इसके ब्राइन के नाम है हुआ यह क्या हुआ बे मैं नीटु कॉन बे इंस्पिरेशन यहीं से लिया था क्या है वाच को फटावर्ट निकालते है भाई अंदर में पूरा बना दिया गया है उपर में आपको रोम लेटर से ऐसे करके आवर मारकर सौर मिल जाएंगे यहांनि बार के उपर एक्स वन वन और वन के उपर वन टू के उपर टू ऐसा करें डिजाइनिंग बनाई गई गयी है सिंपल सा आपको वाच कर देखने को मिल जाएगा नीचे मे देखने को मिलता जो कि बड़ा ही मरियल सा और अगर आपने कोई जेली वाला चॉकलेट खाया ना हो कैसा दाता है और सबसे भदी बात क्या है कि ऐसा गोल्डन के साथ यह सिल्वर बगल कौन देता भाई वह एक तो यहां पर आपको चार्जिंग के लिए एक सौकेट मिलता है और एक छेट के अंदर आपको एक बहुत मस्त सी जलीवी देखने को मिलेगी क्या रसीली जलीवी दिखरी भाई मस्त लग रही है यह वाच वाच के साथ साथ एक एक इलेक्ट्रिक सिग्रेट लाइटर है यानि यह छेट के अंदर के जलीवी के तूँ ना अप अपना सि जली ना पता नहीं आपको दिख रहा है की नहीं फिर से दिखाता हूं तेखो ये खोला ये छेद में डाला ओ भाइसा प्या मास दो निकल रहा हुआ जाए हां सिग्रेट फूकना नहीं है तो जिन्दीगी फूका आजाईगी इतना चूटा सा के लिए इतना बड़ा तर यहां पर आपको यह फॉन्टन ऐसे करें जलता हो दिखेगा और आपको पूरा एक्जाक टामिंग पता चल जाएगा तो यहां पर इस घड़ी में अभी पांच बज रहे हैं बड़ा ही यूनिक लगता है और ऐसा लगता है ना कि एकड़म ब्लैक कोईला के बीच में लावा जैसी जल रही है बहुत ज़्यादा यूनिक लगता बाई बहुत ज़्यादा अगर आप इसे पहन लोगे न तो बे मस्त वाच अलग रहा है और यह सारे वाच इसके ना लिंक भी आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में तो डूंट वरी खरीच सकते हो और इसी वाच से रिलेटेट और एक वाच आगे हमारे पास ना जो कि इस पूरे वीडियो का सबसे एक्स्पेंसी वाच है डबा कच और वाच ना काफी भारी भी है इसमें आपको डिजिट्स देखने को मिलेंगे इसमें अकर बटन दाबोगे ना जिसके तुरू आप अपने आवर को समझ सकते हो एक तरफ आपको आवर के मार्कर्स मिलेंगे एक से पूरा बारा तक उसके बाद एम लिखा हुआ उसको अब लिखाएंगे ने इसमें इसमें लिखा रहता है यह सारे वाच आपको बड़ा ही यूनीक तरीके से टाइम दिखाएंगे क्योंकि आपका टाइम बहुत जादा यूनीक है इंट्रेस्टिंग है तो आपके वाच को भी इंट्रेस्टिंग होना ज़रूरी है एक पर फ्यूजर की मशीन में हाथ में पहन रखी है इन सारी यूनीक वाच्टिंग आपको में जाएंगे डिस्क्रिश्टिंग में आप मुझे कमें बताएंगा कि आपका फेविरिट वाच कौन सा था अगर यह वीडियो अच्छी लेगी में कि वीडियो को लाइक करके चाहां प सब्सक्राइब करके हम इंस्टाग्राम में टेलीग्राम में फॉलो कर ले अभी के लिए बाइ जैहिंद पीश बूं